नमस्कार दोस्तों, जय जगन्नाथ। आप सबका स्वागत करती हूँ मेरा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Beautiful Garden of Chumki. यहाँ पे मैं अपना गार्डन आप लोगों को घुमा के दिखाती हूँ, मेरे प्लांट्स सब दिखाती हूँ, कैसे इतना सारा मैं फ्लावरिंग अपने प्लांट्स में लाती हूँ, कैसे मैं प्लांट्स की केयर लेती हूँ, ये सब आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। उसके साथ साथ कभी कभी प्लांट्स को लेकर किन दिक्कतों का मैं सामना करती हूँ, उनको कैसे मैं सुलझाती हूँ, वो सब भी आप लोगों के साथ मैं साझा करती हूँ। अगर मेरे वीडियोज आप लोगों को पसंद आ रहे हैं, लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलें। और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। राइट साइड में बेल का आइकन जो है उसको हिट करना बिल्कुल मत भूलिए फॉर the latest update. चलिए फिर से आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और आज फिर से Confederate rose के बारे में बात करेंगे। तो Confederate rose जो मेरा पिछला वाला वीडियो था उसमें मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था कैसे इसको आप लोग रिपोर्ट करें, उसको कैसे बूसी बनाएं, कैसे घना बनाएं, इसको कैसे फर्टिलाइजर फर्टिलाइजर दें, वो सब आप लोगों के साथ मैंने शेयर किया था। और सबसे इम्पोर्टेंट बात जो मैंने आप लोगों के आप लोगों को उस टाइम पे बताया था वो है उसको कैसे आप लोग प्रोपागेट करें कटिंग से। तो कटिंग से कैसे आसानी से आप इसको प्रोपागेट करें, आज वही मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। और ये आप लोगों को सोच लीजिए 95% मेरा सक्सेसफुल हुआ था, इसीलिए आप लोगों के साथ मैं शेयर कर रही हूँ। और आप जो मैं प्रोसीजर आप लोगों को बताऊंगी शुरू से पूरा कटिंग से, कटिंग का कलेक्शन से लेकर कटिंग का रूटिंग तक, रूटिंग निकलेगा तभी तक आप लोगों को मैं पूरा स्टेप बाय स्टेप सब प्रोसीजर बताऊंगी। उसके साथ साथ कैसे उसको रिपोर्ट करें, पॉटिंग मिक्स कैसे रखें, वो सब भी आप लोगों के साथ मैं शेयर करूंगी। वीडियो को आखिरी तक बिना स्किप किए हुए ज़रूर देखिएगा। कटिंग से कैसे इसको प्रोपागेट करें आज मैं पूरा स्टेप बाय स्टेप आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। और मैंने जो प्रोसीजर किया था, जो मैंने जैसे किया था बिल्कुल ऐसे ही आप लोगों के साथ मैं शेयर करूंगी। मैं ये नहीं बोलूँगी मेरा हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल हुआ था, क्योंकि जितने मैंने लगाए थे उसमें से दो चार मरे थे, तो इसीलिए मैं बोल रही हूँ नाइन्टी फाइव परसेंट मेरा सक्सेसफुल हुआ था। और आप भी अगर ऐसे ही करेंगे, देखिएगा आप भी कटिंग से आराम से इसको प्रोपागेट कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। वीडियो के आखिरी में Confederate rose के बारे में एक ज़रूरी टिप्स आप लोगों के लिए होगा, तो आखिरी तक ज़रूर देखिएगा वीडियो को। और क्योंकि मैं स्टेप बाय स्टेप बताने वाली हूँ तो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करिए। कोई भी स्टेप अगर स्किप हो गया, हो सकता है आपका पौधा प्रोपागेट ना का ना हो पाए। तो पहले मैंने ये जो मेरा कटिंग्स था इसको मैंने सैंड मीडिया में लगाया था, तो पहले सैंड रेडी कर लेती हूँ। सैंड ले लिया, उसमें थोड़ा मैंने पहले पानी से भिगो दिया, उसके बाद ये फंगिसाइड में दे रही हूँ, मैंने साफ यूज किया है। तो ये मेरा रेडी हो गया सॉयल मीडिया है, तो इसी में मैं इसको प्रोपागेट करूँगी।
नेक्स्ट ये बात करते हैं कि कैसे आप लोग इसको चूज करेंगे, कौन सा वाला कटिंग आप लोग चूज करें। तो कैसे चूज करेंगे, हमेशा याद रखें थोड़ा मोटा वाला आप लोग जो कटिंग है उसको चूज करें। पेंसिल साइज का मोटा होना चाहिए, देखिए इतना मोटा। उसके बाद मैंने उसको थोड़ा सा रूटिंग हार्मोन दे दिया है। रूटिंग हार्मोन भी दें क्योंकि बिल्कुल भी कोई भी स्टेप छूटना नहीं चाहिए और बिना रूटिंग हार्मोन के भी हो सकता है, लेकिन मैं कुछ भी चांस बिल्कुल भी लेना नहीं चाहती हूँ, इसीलिए मैंने रूटिंग हार्मोन का प्रयोग किया है। रूटिंग हार्मोन थोड़ा सा लगा दूंगी और उसको सिंपल लेके जो मैंने सैंड का मीडिया तैयार किया है उसमें लगा दूंगी। देखिए और कुछ ज़्यादा काम उसमें नहीं है, ऐसे आप लोगों को करते जाना है। सिर्फ आप लोगों को चूजिंग के वक्त थोड़ा सा ध्यान दें, पेंसिल साइज का मोटा वाला स्टेम आप लोगों को कट करके लगाना है, उससे पतला वाला आप लोग मत लगाएं। अगर पतला वाला लगाएंगे तो उसमें बिल्कुल भी रूट नहीं आएंगे, स्टेम थोड़ा मैच्योर होना चाहिए। और दूसरा आप लोग कैसे पहचानेंगे ना, उसके ऊपर देखिए ऐसे ब्राउन कलर का जो स्टेम है ऐसे ब्राउन कलर का होना चाहिए। ऊपर जो ये ग्रीन ग्रीन वाला है ना, ग्रीन ग्रीन वाला स्टेम, उसको मत लगाइए, वो बिल्कुल भी उसमें से रूटिंग नहीं आएगा, आप जितना भी कोशिश कर लीजिए। और अभी नेक्स्ट जो बात आप लोगों को ध्यान रखना है वो है कि उसमें पत्ते बिल्कुल मत रखें, क्योंकि अभी जो हमने कटिंग्स लगाया है अभी बिल्कुल कट जो प्लांट का ध्यान बिल्कुल उसका रूट रूट आने में सब ध्यान उसका लगना चाहिए। पत्ते बिल्कुल ना रखें, फिर नहीं तो फिर पत्ता ग्रो करना उस उस सब में उसका एनर्जी वेस्ट हो जाएगा। इसीलिए अभी बिल्कुल भी पत्ते ना रखें, खाली ऐसे देखिए सिंपल स्टेम आप लोगों को लगाना है। अभी प्रश्न आता है कि इसको आप लोग रखें कहाँ, शेड के नीचे रखें, सनलाइट में रखें, कैसे रखें ना। इसको अभी आप लोगों को शेड के नीचे रखना है। जैसे कि मैंने ऐसा जगह चुना है जहाँ पे शेड है, उसके ऊपर डायरेक्ट सनलाइट नहीं गिरता है, लेकिन हाँ इसमें बारिश का पानी ज़रूर गिरता है, क्योंकि बारिश का पानी में बहुत सारा न्यूट्रिएंट होता है जैसे कि आप लोगों को पता है, और ये आपका जो कटिंग्स है उसको प्रोपागेट करने में और ज़्यादा मदद करेगा। कटिंग्स लगाने के 20 दिन हो गए हैं और देखिए रिजल्ट आपके सामने है। हर कटिंग में देखिए, हर कटिंग में रूटिंग आया है, एक दो मर गए हैं, इसीलिए मैंने बोला है हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल नहीं हुआ था, नाइन्टी फाइव परसेंट हुआ था। नीचे से भी आप लोगों को मैं रूट दिखाती हूँ। देखिए बहुत सारे कटिंग्स दो तीन मरे हैं, लेकिन मैक्सिमम मेरा सक्सेस हुआ है, सक्सेसफुल हुआ है और सब में रूटिंग आ गया है। तो इस तरह से अगर आप लोग कटिंग को लगाएंगे तो हंड्रेड परसेंट आपका भी सक्सेसफुल ज़रूर होगा। कटिंग को कैसे आप लोग सिलेक्शन करें वो भी आप लोगों को बताया। अभी कटिंग को कैसे लगाएं और लगाने के बाद उसको कैसे रखें, शेड के नीचे रखें, डायरेक्ट धूप में मत रखें, बारिश का पानी अगर गिर सकता है तो बहुत ही बढ़िया है। तो ये सब बातों का आप लोगों को ध्यान रखना है। अभी निकाल के आप लोगों को दिखाती हूँ। देखिए रूट कितना अच्छे से डेवलप हुए हुए हैं सब प्लांट में, और इन सभी प्लांट को मैं आप लोगों को रिपोर्ट करके भी दिखाऊंगी।
अभी तो इस जो फ्लावरिंग का ये जो है महीना अभी ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि नवंबर से जो सर्दी स्टार्ट हो जाएगा दिसंबर से, तो फिर इसका डोरमेंसी सीजन आ जाएगा। तो अभी ये जो सीज़न है इसमें इसमें फ्लावरिंग नहीं होगा, लेकिन नेक्स्ट साल इस, इसी में ही फ्लावरिंग शुरू हो जाएगा। तो फर्स्ट स्टेप मैंने क्या किया ना, रिपोर्ट करने से पहले सबको पहले मैं पानी में धो दूंगी, रूट को साफ़ करूंगी। तो पाँच मिनट ऐसे ही डुबो के रखूँगी, फिर अच्छे से रूट को पूरा साफ़ करूँगी। पूरा मिट्टी को साफ़ करने के बाद ही इनको मैं फिर से रिपोर्ट करूँगी। आखिरी में Confederate rose के बारे में ज़रूरी टिप्स होगा दोस्तों, तो वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आप नए हैं मेरे चैनल में तो आप लोगों को बता दूं, वाटर लिलीज अगर आप लोग मेरे से ख़रीदना चाहते हैं तो बिल्कुल ख़रीद सकते हैं। सब वाटर लिलीज मेरे पास अवेलेबल है। मुझे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कीजिए और अपना मनपसंद कलर सिलेक्शन करके मुझे बताइए, मैं आप लोगों को भेज दूँगी। ये देखिए दोस्तों, साफ़ करके रूट कितने अच्छे से डेवलप हुए हैं ना। ये कुछ के पत्ते निकले हैं, कुछ के पत्ते नहीं निकले हैं। पत्ते नहीं निकले हैं फिर भी उसमें रूट आया है। तो सभी को मैं आज रिपोर्ट करूंगी। आप लोगों को थोड़ा अच्छे से पास से दिखा देती हूँ। देखिए हर कटिंग में आप लोगों को रूटिंग दिखाई दे रहा होगा। चलिए एक एक प्लांट आप लोगों को दिखा देती हूँ। एक, दो, तीन और उसके बाद ये चार, पाँच, पाँच के बाद ये छः, उसके बाद सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। देख लीजिए दोस्तों, सब में रूट आ गया है। और चलिए अभी आप लोगों को रिपोर्ट करके दिखाती हूँ। तो सबसे पहले Confederate rose के लिए कैसे मिट्टी तैयार करें वो आप लोगों के साथ शेयर कर लेती हूँ। पॉटिंग मिक्स जानना बहुत ही ज़रूरी है, कौन सा पौधे के लिए कैसा पॉटिंग मिक्स आप तैयार करें। तो ये जो मिट्टी मैंने लिया है इसमें मैंने सॉइल 40 परसेंट, वर्मी कंपोस्ट 40 परसेंट और सैंड 20 परसेंट लिया है। और उसमें थोड़ा सा मैंने मिलाया है सिंगल सुपर फॉस्फेट। अभी मैंने मिला रही हूँ नीम खली। नीम खली के बाद उसमें बोन मील और हॉर्न मील ये सब मैं दे, देने वाली हूँ। हर पौधे में थोड़ा सा मिट्टी में अगर आप लोग बोन मील, हॉर्न मील, नीम खली ये दे दें तो बहुत ही अच्छा होता है पौधे के लिए। सब मिला के ये अच्छा सा पॉटी मिक्स मेरा Confederate rose के लिए तैयार हो गया है। अभी लास्ट में जो ज़रूरी चीज़ इसमें मैं मिलाने वाली हूँ ये है टाटा का रैली गोल्ड। ये आप लोग ज़रूर अपने पॉटी मिक्स में ऐड करें, ये बहुत ही बढ़िया चीज़ है दोस्तों, प्लांट्स के लिए तो बहुत ही बढ़िया है। सबको अच्छे से मिलाए। मिलाने के बाद एक बेहतरीन पॉटिंग मिक्स तैयार हो गया है Confederate rose के लिए। अभी सबको मैं रिपोर्ट करके भी आप लोगों को दिखाऊंगी। रिपोर्ट करने का प्रोसीजर वही सेम है। सारे पौधों का अभी पहला रिपोर्टिंग हो रहा है तो इसीलिए छोटा सा पॉट में पहले लगाएंगे। ये सिक्स इंच का पॉट है। ड्रेनेज होल को पहले बंद कर दें, उसके बाद मैंने पॉटिंग मिक्स दे दिया है। पॉटिंग मिक्स देने के बाद अच्छे से थोड़ा एक टूल के सहारे मिट्टी को थोड़ा अच्छे से सेट कर दें ताकि बीज अंदर कुछ भी एयर पॉकेट्स ना रहे।
उसके बाद जो पौधा है उसको लगा देना है सिंपल से। ये मैंने पौधा ले लिया है और उसको ऐसे बीच में होल करके आराम से सारे रूट अंदर होने चाहिए। उसको आराम से धीरे धीरे हल्के हाथों से लगा लें, ज़्यादा प्रेस मत करिए। सारे खाली आप लोगों को इतना ध्यान है, ध्यान रखना है, सारे रूट्स जो है वो मिट्टी के अंदर ही रहने चाहिए। ये पहला प्लांट मैंने लगा लिया है, उसके बाद दूसरा प्लांट मैं लगाऊंगी। तो एक दो प्लांट आप लोगों को मैं लगा के दिखा देती हूँ। देखिए ये पहला वाला प्लांट रेडी है, अभी दूसरा प्लांट लगाएंगे। दूसरा प्लांट में भी सेम ही है, पहले पॉट लेना है, फिर ड्रेनेज होल को बंद करूंगी। बंद करने के बाद पॉटी मिक्स दे दूंगी। पॉटी मिक्स से पूरा पॉट भर देने के बाद फिर से कोई टूल के सहारे ऊपर नीचे करके जितना अंदर एयर पॉकेट्स होंगे उनको निकालना है। देखिए मिट्टी को ऐसे सेट करेंगे, बिल्कुल भी एयर पॉकेट्स अंदर रहने का कोई भी चांसेस नहीं रहेगा। बीच में होल करना है अच्छा सा, उसके बाद प्लांट को लगा देना है। और सारे रूट अंदर है, ऊपर फिर से मैंने पोटी मिक्स अच्छे से उसको ढक दिया है और ये मेरा दूसरा प्लांट तैयार हो गया। इस तरह से सारे प्लांट्स को मैंने आज लगा दिया। ये देखिए सारे प्लांट्स मेरे तैयार हो गए हैं और कुछ जो प्लांट्स बचे हैं उनको मैं प्लास्टिक के जो पॉली बैग आते हैं उसमें लगाऊंगी। तो उसके बाद इसमें पानी देंगे। तो पहले जो पानी देंगे सब लोगों को पता है मैं प्लेन पानी नहीं देती हूँ। ये जो पानी मैं दे रही हूँ इसमें मैंने मिलाया है Epsom salt two gram per litre, humic acid one gram per litre और fungicide one gram per litre. इसको मिक्स करके जो सोल्यूशन बनाऊंगी वो सारे पौधों में मैं पहले रिपोर्ट करके देती हूँ। ये देने का फ़ायदा यही है कि पौधा रिपोर्ट शौक से बिल्कुल नहीं जाता है, तो पौधे का मरने का चांसेस बहुत ही कम रहता है। हमेशा की हमेशा की तरह फिर से बोलूँगी, जब भी पौधे का रिपोर्ट करें ऐसा सोल्यूशन बना के अपने पौधे में ज़रूर दें। उसके बाद आप लोग प्लेन पानी दे सकते हैं। ये लीजिए सारे प्लांट्स को मैंने रिपोर्ट कर दिया है और बाकी प्लांट को भी मैं दिखाऊंगी जो मैंने पॉली बैग में लगाया है। ये अभी फ्लावरिंग नहीं करेंगे दोस्तों, अभी तो जस्ट लगाया है। फ्लावरिंग का सीजन उसका नेक्स्ट जो आएगा नेक्स्ट सीजन उसमें फ्लावरिंग होगा, तो वो तो अपडेट भी आप लोगों को मिलता रहेगा मेरे आने आगे आने वाले वीडियोज में। आज जैसे मैंने स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को प्रोसीजर बताया है, जो शेयर किया है, बिल्कुल आप ऐसे ही कटिंग से लगाइए, देखिएगा आपका पौधा भी बिल्कुल आराम से कटिंग से प्रोपागेट हो जाएगा। आप आराम से एक ही प्लांट से बहुत सारे प्लांट्स पा सकते हैं, अपने प्लांट्स को मल्टीप्लाई कर सकते हैं। और ये जो बाकी बचे थे उनको मैंने ऐसे ब्लैक कलर के पॉलीबैग में लगा दिया है। आज का काम ख़त्म हो गया। तो वीडियो के आखिरी में ज़रूरी टिप्स आप लोगों के लिए। पहला टिप्स आप लोगों को याद रखना है, हमेशा जो आप लोग कटिंग से प्रोपागेट करें वो रेनी सीजन में करें, क्योंकि मानसून सीजन बहुत ही बढ़िया होता है कटिंग से प्रोपागेट करने के लिए। उसमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट होते हैं बारिश के पानी में, जो कि अपना जो प्लांट है जो कटिंग से उनको हेल्प करता है जल्दी से रूटिंग करने के लिए। दूसरा टिप्स है, प्लांट्स को लगाने के बाद कभी भी डायरेक्ट सनलाइट में ना रखें जब तक उनमें रूटिंग ना हो, उसको हमेशा शेड में रखें। डायरेक्ट सनलाइट बिल्कुल नहीं गिरना चाहिए, लेकिन हो सके तो ऐसी जगह पे रखें जहाँ उसको बारिश का पानी मिले। ये तो हो गया नए प्लांट्स के लिए। और सबसे आखिरी जो टिप्स है, अगर आप खूब सारा फ्लावरिंग अपने प्लांट्स में चाहते हैं, आपका प्लांट मैच्योर हो गया है, तो कुछ नहीं करना है, सरसों की खली का पानी जो है उसको आप लोगों को अपने प्लांट्स में रेगुलर देना है। हर पंद्रह दिन में अगर आप मस्टर्ड केक सोल्यूशन अपने पौधे में देंगे, देखिएगा आपका पौधा कैसे फूलों से भर जाएगा। लेकिन एक ही बात का आप लोगों को ध्यान रखना है, बारिश जब हो रहा हो तो कभी भी सरसों की खली का जो पानी है वो अपने पौधे में मत दीजिए, उसका इस्तेमाल उस टाइम पे रोक लीजिए। बाकी टाइम आप आराम से दे सकते हैं और खूब सारा फ्लावरिंग अपने प्लांट्स में पा सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही। आशा करती हूँ आज का जो वीडियो है आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया है दोस्तों तो लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलें और नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें मेरे चैनल को। मिलते हैं नए वीडियो में नए प्लांट के साथ, कुछ नए नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, गार्डनिंग करते रहिए, मेरे साथ जुड़े रहिए। Bye bye, thank you for watching.